हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम compound interest का एक important topic S I and C I का difference, si और ci का अंतर, इस टॉपिक की बात करेंगे। तो इसको टॉपिक को बिल्कुल बेसिक से जानेंगे और आप मैं आपको एक बहुत ही शॉर्ट मेथड बताऊंगा जिससे आप क्वेश्चन को बिल्कुल देखते ही सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल बेसिक से देखते हैं। पहले प्रिंसिपल को मान लिया मैंने कितना, दस हज़ार रुपये प्रिंसिपल मान लिया। रेट की अगर बात करें, रेट मैंने मान लिया टेन परसेंट और टाइम पीरियड अपन ले रहे हैं अभी दो साल। पहले समझते हैं कि दो साल में क्या अंतर रहता है। ठीक है, दो साल का और तीन साल में, फिर उसके बाद देखेंगे। ठीक है, तो बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं बिल्कुल। सबसे पहले अपन ने प्रिंसिपल ले लिया क्या, दस हज़ार रुपये, रेट ले लिया टेन परसेंट, टाइम ले लिया टू ईयर्स का। ठीक है, अपन compound interest और simple interest अगर इनका निकालें तो पहले साल में इंटरेस्ट क्या मिलेगा, दस हज़ार रुपये का दस परसेंट मतलब एक हज़ार रुपये। ठीक है, दूसरे साल में दस हज़ार रुपये का दस परसेंट एक हज़ार रुपये। ठीक है, या यहाँ से भी देख सकते हैं कि जो simple interest पहले साल में मिलता है वही दूसरे साल में मिलता है। तो ये क्या आ गया अपने पास, ये आ गया अपने पास फर्स्ट ईयर का या सेकंड ईयर या दोनों साल का simple interest. दोनों साल का क्या आ गया, simple interest S I of two year, जो कि कितना आ रहा है, दो हज़ार रुपये। ठीक है, दस हज़ार प्रिंसिपल पर दो साल में simple interest दो हज़ार रुपये मिलता है। आप फॉर्मूला से कैलकुलेट करके देख सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब क्या होगा, compound interest की बात करें, compound interest में क्या होता है, इंटरेस्ट पर भी इंटरेस्ट मिलता है। तो इंटरेस्ट क्या, पहले साल में ये इंटरेस्ट मिला तो इस पर दूसरे साल में इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब एक हज़ार रुपये पर दस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि कितना होगा, सौ रुपये हुआ। ठीक है, अब compound interest दो साल के compound interest की बात करें तो ये क्या होगा, ये सब कुछ मिला के होगा, जो कि कितना हो रहा है, दो हज़ार C I of two year क्या हो रहा है, दो हज़ार सौ रुपये, मतलब इक्कीस सौ रुपये। ये क्या हो गया, दो साल का compound interest हो गया। ठीक है, अब अगर अपन difference की बात करें, अपन difference की बात करने ही आए हैं यहाँ पे, तो वो निकालते हैं C I of two year minus S I of two year, जो कि क्या हो जाएगा, हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा। अब माइनस करके देख लो, इक्कीस सौ में से दो हज़ार जाएंगे तो कितने बचेंगे, सौ रुपये ही बचेंगे। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अच्छा इसका रेशियो रहता है, एक गोल्डन रेशियो बोलते हैं जिसको, two ratio one, two ratio one रहता है। ये टू रेशियो वन से compound interest निकाल के देखते हैं क्या आएगा। देखिए टू पे क्या आता है, टू पे आता है अपना प्रिंसिपल का आर परसेंट, प्रिंसिपल का आर परसेंट, जो कि इस केस में क्या होगा, जो कि इस केस में होगा एक हज़ार का, दस हज़ार का दस परसेंट, जो कि क्या होगा, एक हज़ार। ठीक है, और यहाँ क्या रहता है, यहाँ इसका आर परसेंट मतलब कि इसका दस परसेंट, तो एक हज़ार का दस परसेंट क्या होगा, एक हज़ार का दस परसेंट हो जाएगा सौ रुपये। ठीक है, अब क्या होता है, अब मल्टीप्लाई होता है, इसका इसमें मल्टीप्लाई होता है, इसका इसमें मल्टीप्लाई होता है, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं और उसके बाद जुड़ जाता है। तो ये हो जाएगा दो हज़ार और ये हो जाएगा सौ रुपये। ठीक है, तो दो हज़ार प्लस सौ कितना हो जाएगा, इक्कीस सौ रुपये। यहाँ से भी compound interest क्या आ रहा है, यहाँ से भी compound interest इक्कीस सौ रुपये ही आ रहा है। ठीक है, simple interest क्या रहता है, simple interest, ये simple interest रहता है, ये simple interest रहता है, ये simple interest मतलब यहाँ से दो हज़ार रुपये क्या आ रहा है, simple interest, दो हज़ार रुपये simple interest आ रहा है। दो हज़ार रुपये अगर simple interest आ रहा है, difference की बात करें, difference क्या आ रहा है, यहाँ से भी difference सौ रुपये ही आ रहा है, difference सौ रुपये आ रहा है, मतलब ये जो वन यूनिट के साथ वैल्यू आएगी ये क्या होगा, ये अपना si और ci का difference होगा, वो भी कितने, दो साल का। ये बात सबको समझ में आई। ये जो वन यूनिट रहेगा ये क्या रहेगा, si और ci का difference रहेगा। अगर ये बात समझ में आई तो अब चलो तीन साल की समझते हैं। तीन साल के लिए फिर वही केस ले लेते हैं, प्रिंसिपल ले लेते हैं दस हज़ार रुपये, ठीक है, रेट ले लेते हैं दस परसेंट का, और टाइम पीरियड इस बार कितना लेंगे, टाइम लेंगे अपन थ्री इयर्स का, ठीक है, टाइम पीरियड थ्री इयर्स का। ठीक है, वही ट्री बनाते हैं, सबसे पहले ट्री बनाएंगे, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं है, अभी तक तो कुछ किया ही नहीं है। ठीक है, अब दस हज़ार का दस परसेंट कितना होगा, एक हज़ार रुपये। ठीक है, ये पहली लाइन में क्या लिखा था, simple interest, और ये तीनों के इसमें सेम रहता है, तो एक हज़ार, एक हज़ार, एक हज़ार तीनों जगह आएगा। फिर फिर क्या है, ये क्या आ गया अपने पास, ये si आ गया, कितने साल का, तीन साल का si, तो इसको क्या लिखेंगे अपन, S I of three, S I of three आ गया, जो कि कितना है, three thousand rupees, three thousand rupees S I of three years है। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं compound interest की। तो compound interest क्या होगा, इस पर आर परसेंट, आर परसेंट मतलब टेन परसेंट, ठीक है, तो इस पर टेन परसेंट मिलेगा तो कितना आ जाएगा, हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, ये दूसरे साल मिलेगा, यही इंटरेस्ट तीसरे साल भी मिलेगा, क्योंकि ये अमाउंट तो चेंज हो नहीं रहा, तो जो पहले साल में इस पर मिला वही दूसरे साल में इस पर मिलेगा। ठीक है, तो ये भी दस परसेंट हो जाएगा। ठीक है, अब बात करें इस पर, तो इस पर भी मिलेगा, इस पर कितना मिलेगा, वही टेन परसेंट, तो एक हज़ार का टेन परसेंट यहाँ भी सौ रुपये। ठीक है, अब एक और इंटरेस्ट बढ़ेगा, एक और कौन सा बढ़ेगा, ये इस सौ पर भी तो दस परसेंट मिलेगा ना, तो इस सौ पर दस परसेंट कितना मिलेगा, दस रुपये। ठीक है, यहाँ से अगर इस सबको टोटल करें, इस सबको टोटल करके अगर अपन देखें, इस सबको अगर अपन टोटल करके देखें तो ये क्या आ जाएगा, ये compound interest of three years आ गया, compound interest of three years, जो कि कितना आ रहा है, देखिए थ्री थाउजेंड ये था, hundred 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 three hundred ये था और टेन ये था, तो three thousand three hundred ten rupees ये आ गया। अगर सी आई थ्री साल के और si थ्री साल के difference की अगर अपन बात करें तो ये कितना आ जाएगा, ये तीन सौ दस रुपये आ जाएगा। इसमें कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में से माइनस कर लिया ना। अब अपन गोल्डन रेशियो की बात करते हैं। गोल्डन रेशियो क्या रहता है, गोल्डन रेशियो रहता है three ratio three ratio one. ठीक है, three ratio three ratio one. यहाँ थ्री के नीचे क्या आता है, थ्री के नीचे आता है प्रिंसिपल का आर परसेंट, प्रिंसिपल का आर परसेंट मतलब एक दस हज़ार का दस परसेंट, जो कि क्या रहता है एक हज़ार, इस केस में है एक हज़ार। ठीक है, इस थ्री के नीचे क्या आता है, इसका दस परसेंट, इसका दस परसेंट, इसका दस परसेंट, जो कि क्या हो जाएगा सौ। ठीक है, और इस वन के नीचे क्या आता है, इसका दस परसेंट, इसका दस परसेंट मतलब सौ का दस परसेंट दस रुपये। ठीक है, ये आ गया। ठीक है, अब क्या होता है, इसमें मल्टीप्लाई होता है तो ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड प्लस ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड और प्लस ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन, क्योंकि वन का ही मल्टीप्लाई होना है, ठीक है। तो यहाँ अगर डिफरेंस की बात करें, डिफरेंस कहाँ से आता है, इससे ये डिफरेंस आता है, क्योंकि ये तो simple interest है। simple interest अभी अपन ने देखा थ्री थाउजेंड, तो अपन को पता है ये जो पहला थ्री रहता है ये क्या देता है, simple interest देता है, ठीक है। ये दोनों क्या देते हैं, ये दोनों compound interest और simple interest का डिफरेंस देते हैं, और ये तीनों मिला के क्या देते हैं, पूरा compound interest देते हैं, ठीक है। तो अपन को इस पर फोकस करना है, इस चीज़ पे। ये क्या रहता है, compound interest और simple interest का डिफरेंस तीन साल का, ठीक है। अगर ये बात समझ में आई तो इस क्वेश्चन को करो फिर, ठीक है। इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं एक बार, क्या दिया question, the difference of S I and C I on an amount of thirty thousand for two years is one forty seven. अपन को डिफरेंस दिया है वन फोर्टी सेवन, तो what is the rate of interest. देखिए अभी अपन ने पढ़ा था टू साल के लिए रेशो, रेशो क्या था, टू रेशो वन, ठीक है। और अपन को वन यूनिट की वैल्यू दी है, डिफरेंस की वैल्यू दी है, अपन को पता है ये वन यूनिट क्या देता है, डिफरेंस देता है, तो इसी की वैल्यू अपन को गिवन है, ठीक है। अब अपन को एक चीज़ और पता है क्या, कि प्रिंसिपल का आर परसेंट यहाँ लिखाया जाता है, ठीक है, और यहाँ इसका आर परसेंट ये रहता है, मतलब आर इस बार के केस में क्या है, ये अपन को फाइंड करना है, ठीक है। तो आर परसेंट आर परसेंट, लेकिन अपन को प्रिंसिपल पता है, प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल है थर्टी थाउजेंड, प्रिंसिपल है थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो अपन कैसे लिख लेंगे इसको इक्वेशन के फॉर्म में अगर लिखना चाहें, थर्टी थाउजेंड का आर परसेंट कैसे निकालेंगे, आर बाई हंड्रेड, ठीक है। और इस पूरे का आर परसेंट कैसे निकालेंगे, इसका आर बाई हंड्रेड, जो कि अपन को गिवन है क्या, वन फोर्टी सेवन, ठीक है। अब क्वेश्चन खत्म हो गया, अब कुछ करना ही नहीं है इसमें। ये चार जीरो से ये चार जीरो कट गई, ये थ्री से ये कट गया, कितने टाइम, फोर्टी नाइन टाइम, और आर स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया, forty nine. R square equal to अगर फोर्टी नाइन आ गया तो बच्चा बच्चा बता सकता है कोई भी कि आर का मतलब कितना होता है, आर का मतलब होता है सेवन। रेट आ गया अपने पास सेवन। कोई दिक्कत इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अपन को पता है ना एस आई और सी आई का डिफरेंस वन फोर्टी सेवन है, जो कि दो साल के केस में इस वन यूनिट का मतलब रहता है, इस रेशो वन का मतलब रहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, इसको समझते हैं। देखिए इसको मैं दो तरीके से बताऊंगा, एक तरीका तो जो अभी अपन ने सीखा उससे, ठीक है, पहले उसी से देख लेते हैं, उससे कैसे अपन को क्या दिया है, डिफरेंस दिया है, ठीक है, और रेट दिया, डिफरेंस दिया और रेट दिया, डिफरेंस दिया और रेट दिया, तो रेट क्या है, टेन परसेंट, टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाय टेन, टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू अगर वन बाय टेन है और अगर अपन को प्रिंसिपल मानना हो, प्रिंसिपल मानना हो तीन साल के केस में, तो क्या मानते हैं, टेन का क्यूब, जो डिनोमिनेटर में रहता है उसका क्यूब प्रिंसिपल मान लेते हैं, मतलब कितना आ जाएगा, एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार रुपये अपन ने प्रिंसिपल मान लिया या एक हज़ार यूनिट प्रिंसिपल मान लिया। अब अपन ने अभी पढ़ा था कि तीन साल के केस में compound interest क्या रहता है, three ratio three ratio one, ये compound interest रहता है। अगर ये compound interest रहता है और ये क्या रहता है, ये डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो अपन को इसी पे फोकस करना है, डिफरेंस पे, क्योंकि अपन को क्या गिवन है, डिफरेंस गिवन है, तो अपन डिफरेंस पे ही फोकस करते हैं, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये थ्री क्या रहता है, इसका आर परसेंट, इसका आर परसेंट, प्रिंसिपल का आर परसेंट, प्रिंसिपल कितना एक हज़ार, प्रिंसिपल एक हज़ार है, एक हज़ार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे थ्री के नीचे क्या आएगा, इसका आर परसेंट, इसका दस परसेंट, मतलब कितना आ जाएगा, दस रुपये, और इस वन के नीचे क्या आएगा, इसका दस परसेंट मतलब एक रुपये, ठीक है। तो यहाँ से इनका मल्टीप्लाई करेंगे ये थ्री हंड्रेड, वैसे इसका करें भी नहीं कोई भी दिक्कत नहीं क्योंकि अपन को डिफरेंस दिया है, इसमें करेंगे टेन, और ये ये आ गया अपने पास डिफरेंस जो कि कितना बार आ रहा है thirty one unit. Thirty one unit का मतलब कितना दिया है अपन को, डिफरेंस दिया है थर्टी वन रुपीज़। अगर थर्टी वन यूनिट का मतलब थर्टी वन रुपीज़ आ गया तो एक यूनिट का मतलब एक रुपये आ गया, एक यूनिट का मतलब एक रुपये आ गया, मतलब अपन ने जो प्रिंसिपल माना था एक हज़ार रुपये वो अपना एक्चुअल प्रिंसिपल है एक हज़ार रुपये, जो कि अपन से क्वेश्चन में पूछा था। एक तरीका तो ये हो गया। अब दूसरे तरीके की अगर अपन बात करें, दूसरा तरीका दूसरा तरीका थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है कि आपको क्या करना पड़ेगा। देखिए उसी से होगा, थ्री रेशो वन क्या देता है, डिफरेंस देता है, थ्री रेशो वन देता है डिफरेंस। तो पहले अपन को इसको ऐसे दो पार्ट में बांटना पड़ेगा, ठीक है। एक जैसे अपन ने इसमें से वन अलग कर दिया, मान लिया कुछ देर के लिए अपन इसको वन भूल जाते हैं, थर्टी मान लेते हैं, थर्टी है कुछ देर के लिए, ठीक है। थर्टी को अगर अपन ये तीन, ये तीन से अगर अपन डिवाइड करें तो कितना आएगा, थर्टी को अगर अपन तीन से डिवाइड करें टेन आ रहा है, ठीक है। अब टेन का रेट क्या है अपना टेन परसेंट, टेन का टेन परसेंट क्या होता है वन, टेन का टेन परसेंट होता है वन, तो ये जो वन अपन ने हटाया था वो यहाँ पे लिखा जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई, ठीक है। मतलब अपन को ऐसे दो पार्ट में बांटना है कि पहला पार्ट अपन ने अलग कर दिया, ठीक है, दूसरे पार्ट को दस इस तीन से डिवाइड करना है। तीन साल का अगर केस है तो हर बार तीन से ही डिवाइड करना है, तीन से डिवाइड करेंगे जो नंबर आएगा उसका अपन देख लेंगे कि आर परसेंट ये नंबर आ रहा है कि नहीं आ रहा जो अपन ने हटाया है। अगर आ रहा है तो सही है और नहीं आ रहा तो गलत कर रहे हैं अपन, फिर और कुछ हटा के देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से अपने पास क्या आ गया, ये आ गया टेन और ये आ गया वन, ठीक है। और ये अपन को पता है इसका आर परसेंट रहता है, ठीक है। यहाँ पर यहाँ लिख लेते हैं अपन, ये टेन आ गया, ये वन आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक थ्री और रहता है और इसके ऊपर एक पी पी रहता है, पी का आर परसेंट रहता है ये और इस पी इसका आर परसेंट रहता है ये। मतलब अपन को यहाँ से पता चल गया क्या कि पी का आर परसेंट मतलब R by hundred into R by hundred is equal to क्या है, इज इक्वल टू टेन है, ठीक है। और आर इस केस में क्या है, इस केस में आर है टेन, तो यहाँ पे टेन लिख देते हैं, ठीक है। एक दो दो जीरो से दो जीरो, ये हंड्रेड उस साइड जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। प्रिंसिपल कितना आ जाएगा, प्रिंसिपल आ जाएगा एक हज़ार रुपये। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन है अपने सामने, the difference of S I and C I on an amount at the rate of ten percent per annum for three years is fifteen point two five. देखिए इसमें पहले मैं वो सेकंड मेथड बताता हूँ आपको जो अपन ने सीखी थी अलग करने वाली। जैसे इसमें से मैं टू पॉइंट फाइव को अलग कर लूँ, टू पॉइंट फाइव को अलग कर लिया, फिफ्टीन बचा, फिफ्टीन को मैंने फिफ्टीन को मैंने थ्री से डिवाइड किया, क्या आया फाइव। अच्छा फाइव का रेट कितना है, टेन परसेंट, रेट टेन परसेंट है, इस केस में फाइव परसेंट है। क्वेश्चन थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक, कोई दिक्कत नहीं है, फाइव परसेंट है ना, ठीक है। तो फाइव का फाइव परसेंट क्या पॉइंट टू फाइव होता है क्या? बिल्कुल होता है। मतलब अपन ने जो माना था वो सही था। अब अपना क्या रहते हैं ratio, three ratio three ratio one रहते हैं, ठीक है। ये फाइव के नीचे थ्री आएगा, इधर आएगा पॉइंट टू फाइव, ठीक है।
तो यहाँ से अपन को क्या पता चल गया, यहाँ से अपन को पता चल गया कि पी का फाइव परसेंट का फाइव परसेंट क्या है, फाइव रुपीज़ है, ठीक है। एक फाइव से ये फाइव कट जाएगा, ये फाइव से ये कट जाएगा, कितने टाइम, ट्वेंटी टाइम्स, और ये पी उस साइड जाकर मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाएगा, टू थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ से प्रिंसिपल कितना आ गया, प्रिंसिपल आ गया दो हज़ार रुपये, ठीक है। अगर इसको उस मेथड से करना चाहो तो उस मेथड से भी बता देता हूँ मैं। उस मेथड से जैसे अपना रेट कितना है, फाइव परसेंट है, रेट फाइव परसेंट है तो प्रिंसिपल क्या मानेंगे अपन, फाइव का क्यूब, फाइव का क्यूब मानेंगे। रेट फाइव परसेंट है तो फाइव का क्यूब नहीं मानेंगे। फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है वन बाई ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का क्यूब मानेंगे, ट्वेंटी का क्यूब, ठीक है। ट्वेंटी का क्यूब मानेंगे अपन क्या, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मान लिया अपन ने ट्वेंटी का क्यूब, ट्वेंटी का क्यूब कितना होता है, इसको हटा देते हैं ना, ट्वेंटी का क्यूब होता है एट थाउजेंड, ट्वेंटी का क्यूब होता है एट थाउजेंड, ठीक है, एट थाउजेंड होता है। अब इसके नीचे क्या आएगा, इसके नीचे इसका वन बाई ट्वेंटी, इसका वन बाई ट्वेंटी या फिर आर परसेंट जो कि क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। इसके नीचे क्या आएगा, इस फोर हंड्रेड का वन बाई ट्वेंटी, फोर हंड्रेड का वन बाई ट्वेंटी, ट्वेंटी, और इसके नीचे क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है, इसके नीचे वन आएगा। तो यहाँ से अपन को पता है कि डिफरेंस क्या रहता है, ये रहता है, ये रहता है, ठीक है। इसमें थ्री का मल्टीप्लाई हुआ sixty plus one, sixty one, sixty one difference है, और सिक्सटी वन की वैल्यू अपन को क्वेश्चन में गिवन है कितनी, फिफ्टीन पॉइंट टू फाइव। अगर यहाँ से अगर अपन चेक करें, चेक करें तो आपको सीधा सीधा दिख रहा होगा ये इसके फोर टाइम्स है। देखिए पंद्रह चौको साठ और पच्चीस चौको सौ, मतलब पॉइंट लगा हुआ है तो एक बन जाएगा, तो ये फोर टाइम्स है, ये फोर टाइम्स है मतलब ये इससे चार टाइम कट जाएगा। तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, एक की वैल्यू आ गई वन बाय फोर। एक की वैल्यू अगर वन बाय फोर आ गई, अपन ने प्रिंसिपल कितना माना था, प्रिंसिपल माना था एट थाउजेंड, तो एट थाउजेंड का वन बाय फोर निकाल लेंगे, वन बाय फोर निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात है, कोई बड़ी बात नहीं, आसान सी बात है। फोर से इसको काट दो, फोर टू जा एट, और ये आ गया टू थाउजेंड। तो अपना प्रिंसिपल क्या हो जाएगा, इधर से भी टू थाउजेंड ही आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, अगले क्वेश्चन में दिया है अपन को the difference of S I and C I on an amount at the rate of five percent per annum for three years is thirteen. अब वो एक ही मेथड से बताऊंगा मैं आपको जो, ठीक है। तो इसमें से अपन इसको अलग करते हैं, क्या इसमें से अलग करते हैं, पॉइंट सिक्स जीरो को अलग कर दिया मैंने और थर्टी सिक्स को अलग कर दिया। थर्टी सिक्स को अपन थ्री से डिवाइड करेंगे कितना बचेगा, थ्री से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व बचेगा, ठीक है। ट्वेल्व का five percent point six zero होता है क्या, ट्वेल्व का five percent six point six zero होता है क्या, तो आप बोलोगे सर बिल्कुल होता है। अगर बिल्कुल होता है तो बस अपना काम खत्म हो गया। अपन को पता है क्या कि पी का आर परसेंट का आर परसेंट मतलब आर बाई हंड्रेड, आर कितना five, five by hundred into five by hundred, क्या आ गया अपने पास, ट्वेल्व आ गया, ठीक है। इस बार वो मैंने नहीं लिखा, एक बार लिख लेते हैं, थ्री थ्री थ्री, ये बारह है, ये ये पॉइंट सिक्स जीरो है ना, ये कुछ आएगा और यहाँ पे पी रहता है, तो इसका आर परसेंट का इसका आर परसेंट, ठीक है। तो ये कितना है अपने पास, बारह है, ठीक है। इसको काट लेते हैं अपन, पाँच से ये कट जाएगा कितने टाइम, ट्वेंटी टाइम कट जाएगा, फाइव से ये कट जाएगा कितने टाइम, फोर टाइम्स कट जाएगा, ठीक है। इस फोर हंड्रेड का उसमें मल्टीप्लाई होगा बारह में, तो बारह चौका कितने होते हैं, अड़तालीस, ठीक है, और डबल जीरो थी तो फोर एट डबल जीरो अपना क्या आंसर आ जाएगा, सी ऑप्शन अपना आंसर आ गया। कितनी आसानी से आ गया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, वन एट्टी सिक्स दिया है, ठीक है, वन एट्टी सिक्स डिफरेंस दिया है, वन एट्टी सिक्स दिया है, तो इसमें से अपन अलग कर लेते हैं, सिक्स को अलग कर लिया और एटीन को अलग कर लिया। एटीन को थ्री से डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा, थ्री से एटीन को डिवाइड करेंगे, थ्री सिक्स या एटीन सिक्स और नहीं वन एट्टी आएगा ना, एटीन थोड़ी आएगा, वन एट्टी सिक्सटी आएगा। सिक्सटी का टेन परसेंट सिक्स होता है क्या, आप बोलो सर बिल्कुल होता है, मतलब अपन को पता चल गया पी का आर परसेंट मतलब टेन परसेंट, और टेन परसेंट को अपन डायरेक्टली लिख सकते हैं वन बाई टेन का वन बाई टेन कितना है, सिक्सटी है, ठीक है। तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल हो जाएगा सिक्स थाउजेंड। आ गया आसानी से, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में फटाफट इसको सॉल्व करो, एक बार आप ट्राई करो, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, टू इयर्स की बात हो रही है, टू इयर्स की बात हो रही है तो इसमें कुछ देखना ही नहीं है। टू इयर्स में अपन को पता रहता है क्या टू रेशो वन, ये चीज़ डिफरेंस देती है। यहाँ पे आता है क्या डिफरेंस, जो कि अपन को क्वेश्चन में क्या गिवन है वन पॉइंट फाइव, ठीक है। यहाँ पे क्या आता है पी का आर परसेंट, ये पी इसका आर परसेंट आता है, ठीक है। और ये क्या रहता है पी का आर परसेंट, मतलब अपन को डायरेक्टली गिवन है, जो अपन डाटा हटा कर निकालते थे कि पी का आर परसेंट, आर परसेंट क्या है five by hundred into five by hundred, क्या गिवन है अपन को वन पॉइंट फाइव गिवन है, ठीक है। ये पॉइंट हटाया, एक जीरो लगाया, ये एक जीरो से ये जीरो कट गई, फाइव से ये कट गया टू टाइम्स, ये फाइव से ये कट गया ट्वेंटी टाइम्स, ठीक है। तो पी कितना आ गया टू टू या फोर और पंद्रह चौको साठ, ठीक है, सिक्सटी और एक जीरो ये थी सिक्स हंड्रेड। प्रिंसिपल क्या आ गया अपने पास सिक्स हंड्रेड आ गया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है, आसान सा क्वेश्चन था बिल्कुल ही, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, the ratio of the difference of S I and C I on an amount at the rate of five percent per annum for three years and two years is twenty nine ratio nine, ठीक है। ये रेशो वाला क्वेश्चन आ गया सिंपल डिफरेंस का, ठीक है। अच्छा अपन को पता है क्या, देखो क्या दिया अपन को, difference of S I and C I on an amount at the rate of five percent for three years and two years, मतलब तीन साल के एस आई सी आई के डिफरेंस और दो साल के एस आई सी आई के डिफरेंस का। देखिए टू रेशो वन ये क्या रहता है दो साल का, तो ये क्या रहता है डिफरेंस, ठीक है। तीन साल की बात करें, तीन साल में क्या रहता है three ratio three ratio one, ठीक है। तो ये क्या रहता है इसमें ये डिफरेंस रहता है। तो अपन दोनों अपन को इस डिफरेंस और इस डिफरेंस का रेशो दिया है, इस डिफरेंस और इस डिफरेंस का रेशो दिया है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि वन यूनिट की वैल्यू कितनी गिवन है अपन को नाइन, वन यूनिट की वैल्यू कितनी गिवन है अपन को नाइन, यहाँ पे नाइन आ जाएगा, यहाँ पे नाइन आ जाएगा, ठीक है।
वन यूनिट की वैल्यू अपन को गिवन है नाइन, ठीक है। अच्छा ये जो वन यूनिट यहाँ पर रहता है, यहाँ ये थ्री बार आता है, ये वन यूनिट यहाँ पे कितने टाइम्स आता है, थ्री टाइम्स आता है। यहाँ पे ये जो वन यूनिट रहता है यहाँ पे थ्री टाइम्स आता है, थ्री टाइम्स आता है, तो इसको अपन का कर लेते हैं, नौ दूनी अठारह और नौ तीन सत्ताईस, nine plus nine plus nine, ये थ्री बार आ गया, थ्री टाइम्स आ गया। अब बचा कितना, टोटल कितना है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन है टोटल, ये हो गया nine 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 twenty seven, तो बचा कितना दो, तो यहाँ पे वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई, वन यूनिट की वैल्यू टू आ गई, मतलब नाइन का आर परसेंट क्या है, आर परसेंट टू है। या फिर अपन अपन को निकालना क्या है, अपन को रेट ही तो निकालना है, रेट निकालना है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नाइन का R percent R by hundred क्या है, टू है, तो आर की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, two into hundred by nine, two into hundred by nine, two into hundred by nine को अपन क्या बोल सकते हैं, अपन बोल सकते हैं दो सौ बटा नौ। दो सौ बटा नौ का मतलब क्या हो जाएगा, इसको काटेंगे अपन अगर तो ये हो जाएगा, देखिए अपॉन में नौ, दो ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है, चलो काट लेते हैं, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह कट रहा है, यही ऑप्शन सही होगा, नौ दूनी अठारह, ठीक है। फिर नौ दूनी अठारह बचा कितना, दो by nine, twenty two is to two by nine percent, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, अगले क्वेश्चन में दिया find the difference of S I and C I on an amount at the rate of ten percent per annum for one year on ten thousand, ठीक है, एक साल के लिए निकालना है, लेकिन कंपाउंडेड क्या हो रहा है, हाफ ईयरली। अगर कंपाउंडेड हाफ ईयरली हो रहा है तो क्वेश्चन अपना पूरा पूरा बदल गया। क्वेश्चन कैसे बदल गया, हाफ ईयरली हो रहा है, टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, टाइम पीरियड हो जाएगा दो साल, और रेट कितना हो जाएगा, रेट हो जाएगा इसका आधा, मतलब पाँच परसेंट, ठीक है। अब डिफरेंस निकालना है तो अपन को पता है टू इस टू वन, ये वन यूनिट डिफरेंस देता है, ठीक है। वन यूनिट के लिए पहले अपन को टू यूनिट निकालना पड़ेगा, तो दस हज़ार का पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, दस हज़ार का पाँच परसेंट अगर अपन निकालें तो ये दो जीरो से दो जीरो कट गई, और पाँच का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, फाइव हंड्रेड, ठीक है। इस फाइव हंड्रेड का फाइव परसेंट कितना आएगा, फाइव हंड्रेड का फाइव परसेंट निकालेंगे तो फाइव से ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, और फाइव से मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी फाइव, तो ये वन यूनिट क्या आ गया अपने पास ट्वेंटी फाइव, और यही क्या रहता है, डिफरेंस रहता है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया, find the difference of S I and C I on an amount of twelve percent per annum for three three one year three month for twelve thousand at the interest of compounded five monthly. अच्छा, इस बार फाइव मंथली कंपाउंडेड हो रहा है। रेट क्या दिया अपन को, रेट दिया है बारह परसेंट। रेट अगर बारह परसेंट दिया है और फाइव मंथली कंपाउंड हो रहा है, ठीक है, बारह साल मतलब एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने, और बारह महीने का रेट कितना है, बारह परसेंट, तो पाँच महीने का रेट कितना हो जाएगा, पाँच महीने का रेट पाँच परसेंट, बारह महीने का रेट अगर बारह परसेंट तो एक महीने का रेट एक परसेंट।
तो पाँच महीने का रेट पाँच परसेंट, ठीक है। अब कितने टाइम पीरियड की बात करें, टाइम पीरियड कितना है, वन ईयर और थ्री मंथ। वन ईयर में बारह मंथ होते हैं और तीन महीने मिला के कितने हो जाएंगे, पंद्रह मंथ। टोटल फिफ्टीन फिफ्टीन मंथ हो जाएंगे। फाइव मंथ की अगर साइकिल है, पाँच महीने की अगर साइकिल है और टोटल पंद्रह मंथ है, तो साइकिल कितनी बन जाएगी अपनी, थ्री ईयर की। तीन साइकिल कंप्लीट लग जाएंगे, तीन साइकिल बोल सकते हैं अपन या थ्री ईयर बोल सकते हैं। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। ये अपना क्वेश्चन को अपन ने डाटा कैलकुलेट करके सही चीज़ निकाली। अब अपन को क्या निकालना है, बारह हज़ार का एस आई और सी आई का डिफरेंस निकालना है, कितने साल में, तीन साल में। तो तीन साल का अपन को पता है क्या, three ratio three ratio one. कोई दिक्कत वाली बात, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये अपन को पता है, ठीक है। यहाँ पे थ्री के नीचे क्या आता है, थ्री के नीचे आता है प्रिंसिपल का आर परसेंट, प्रिंसिपल का आर परसेंट मतलब बारह पंजे साठ, दो जीरो काट दो, दो जीरो ये कट गई, ठीक है। बारह पंजे साठ और एक जीरो ये साठ और एक जीरो ये छः सौ रुपये, ठीक है, ये आ गया। अब इसका आर परसेंट मतलब इसका पाँच परसेंट, ये दो जीरो काट दो, छः पंजा तीस, ठीक है। इसका आर परसेंट एक जीरो काट दो, एक पॉइंट लगा दो और पाँच थ्री पंद्रह, तो ये क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। तीस का तीन में मल्टीप्लाई होगा नब्बे और वन पॉइंट फाइव और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ninety one point five, ninety one point five अपना करेक्ट आंसर आ गया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या दिया, the ratio of the difference of S I and C I at the rate of five percent per annum for three years and two years is twenty seven, twenty three is to seven. ये तो वही सेम क्वेश्चन है जो अभी अपन ने किया था। अपन को पता है क्या, देखिए यहाँ पे दो साल में क्या रहता है, टू रेशो वन रहता है, और तीन साल में क्या रहता है, three ratio three ratio one. और ये जो वन यूनिट रहता है अगर दो साल के केस में, वो यहाँ पर तीन बार आता है, मतलब थ्री रेशो का काम करता है। तो वन का मतलब अपन को पता है कितना, सेवन है। वन का मतलब अगर सेवन है तो यहाँ सेवन तीन बार आएगा, सेवन सेवन और सेवन, ठीक है। तो सात दिया इक्कीस हो गया, बचा कितना दो, तो दो यहाँ पे आएगा। ये पूरा मिला के ही तो डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो सात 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 इक्कीस हो गया, बचा दो, ठीक है। तो अपन को पता है कि सात का आर परसेंट मतलब सेवन का आर परसेंट क्या है, दो है। सेवन का आर परसेंट अगर दो है तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर की वैल्यू हो जाएगी two hundred by seven, two hundred by seven. कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, फर्स्ट ऑप्शन में ही दिख रहा है, तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करें। Thank you so much.